Hey guys, welcome back to daily English with me. Friends, कुछ ऐसे sentences होते हैं, कुछ ऐसे expressions होते हैं जो हम अक्सर बोलते हैं हमारी डे टू डे लाइफ में, जैसे कि कहना पड़ेगा आज आप बहुत अच्छे लग रहे हो, कहना पड़ेगा आप खाना बहुत ही अच्छा बनाती हो। तो गाइस, ऐसे sentences बोलते वक्त हम हमारा ओपिनियन देते हैं किसी चीज़ या किसी पर्टिकुलर काम या बात के बारे में। तो कहना पड़ेगा या फिर मैं एक बात ज़रूर कहूँगा या कहूँगी, तो इसके लिए English में I must say इस फ्रेज़ का यूज़ किया जाता है। I must say, जैसे कि सेंटेंस है, कहना पड़ेगा आप खाना बहुत ही अच्छा बनाती हो, तो ये सेंटेंस बनेगा I must say you cook very well. कहना पड़ेगा तुम बहुत बदल चुके हो, I must say you have changed a lot. कहना पड़ेगा आपके बच्चे बहुत संस्कारी हैं, I must say your kids are very cultured. तो गाइज, इस तरह से जब भी आपको किसी की तारीफ़ करनी हो या किसी पॉइंट को हाईलाइट करना हो तो I must say इस फ्रेज़ का यूज़ करके आप अपना ओपिनियन दे सकते हैं। और ये लास्ट वाला सेंटेंस आपकी प्रैक्टिस के लिए, कहना पड़ेगा आज आप बहुत ही खूबसूरत लग रही हो। So please guys translate this sentence in the comment section. Friends, अगर आपको इसी तरह के सेंटेंस स्ट्रक्चर्स, फ्रेजेस और daily use English sentences written form में चाहिए, एक पीडीएफ फॉर्म में चाहिए, तो मैंने एक पीडीएफ बनाया है, एक ई बुक बनाया है जिसमें आपको 2000 plus daily use English sentences, 300 plus advance English structures और फ्रेजेस, और इतना ही नहीं गाइस, 300 प्लस प्रोवर्ब्स भी आपको उस ई बुक में सीखने को मिल जाएंगे। तो अगर अभी तक आपने वो ई बुक परचेस नहीं किया है तो कर लीजिए। उस ई बुक की लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में गिवन है, आप वहाँ पे जाके वो ई बुक परचेस कर सकते हो। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep watching my videos and keep practicing. Bye bye, take care.